हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका Raj Graphic Gyan में स्वागत है। जैसा कि अभी मैं आपको illustrator के टिप्स बता रहा हूँ, तो आज मैं आपको illustrator में touch type tool के बारे में बताना जा, बताने जा रहा हूँ, जो कि आपका टेक्स्ट, टेक्स्ट का जो यह दिया हुआ है टाइप टूल, उसके अंदर सबसे नीचे आता है touch type tool, जिसका शॉर्टकट होता है शिफ्ट प्लस टी, जिसको आप यूज कर सकते हैं किसी भी टेक्स्ट को आर्टिस्टिक बनाने के लिए। चलिए मैं आज आपको बताता हूँ हम illustrator में touch type tool का यूज़ कैसे करते हैं। सपोज मान लो हम कुछ भी डिज़ाइन बना रहे हैं और हमने कुछ भी टाइप, टाइप करके टेक्स्ट लिया हुआ है, तो आपको करना क्या, अगर टेक्स्ट के साथ आपको प्ले करना है तो, तो उसके लिए क्या आपको अलग-अलग ब्रेक करने पड़ेंगे सारे टेक्स्ट को, उसके बाद कट कर करके अलग-अलग आप <clears throat> अलग-अलग आप प्ले कर सकते हो, लेकिन उसमें क्या है आपको बहुत टाइम लगेगा। लेकिन आप चाहते हो एक ही टेक्स्ट के साथ हम जो लिखा हुआ उसके साथ हम प्ले करें, तो उसके लिए सबसे आसान होता है touch type tool, जो आपने बताया टूल बार में टाइप के अंदर सबसे नीचे होता है touch type tool, जिसको हम शॉर्टकट में शिफ्ट टी से यूज़ कर सकते हैं। अब आपको करना कि हमने मान लो अभी यहाँ कुछ भी टाइप कर रहा है, अगर हमको किसी स्पेसिफिक कैरेक्टर या अलग-अलग कैरेक्टर के साथ प्ले करना है, छोटा बड़ा करना है, रोटेट करना है, कुछ भी करना है, तो आप इसके साथ कर सकते हैं। चलो हम शुरू करते हैं। तो हमने क्या किया, टूल बार जाकर टेक्स्ट के अंदर से touch type, touch type tool पे क्लिक कर दिया। अब हम करते क्या, सपोज हमने ये एच पे लिया, तो हमने क्या किया, जो touch type tool लिया उससे हमने एच पे क्लिक कर दिया। आप जैसे ही एच पे क्लिक करेंगे देखेंगे इसके बाउंड्री बन जाती है, चार पॉइंट नोट्स हो जाते हैं, एक दो तीन चार। इसके अलावा एक पांचवी नोट बनती है ऊपर की तरफ, जो आपको मैं यहाँ दिखा रहा हूँ जूम कर, ये देखिए ऊपर की तरफ जो हमारे ऊपर वाली नोट होती है हमारी रोटेशन की होती है। जो आप नोट देख रहे हैं रोटेशन की होती है, जिससे आप टेक्स्ट को किसी भी तरह वहाँ जब माउस पॉइंटर ले जाएंगे रोटेशन पॉइंटर बन जाता है, आप उसको आराम से रोटेट कर, रोटेट कर सकते हैं, चाहे आप जितना भी कर लें, आपकी मर्जी है जिसको जितना रोटेट करें, लेफ्ट कर सकते हैं, राइट कर सकते हैं, जहां भी आपको चाहे जैसे रोटेट थ्री सिक्सटी डिग्री आप रोटेट कर सकते हैं इसको आप। ये तो हो गया रोटेशन की बात। अब इस चीज चल, चलते हैं इसको हम कैसे स्ट्रेच कर सकते हैं, छोटा बड़ा लेफ्ट राइट बड़ा कैसे कर सकते हैं। अब देखिए इसमें आप क्या, जैसे हम कॉर्नर में जाएंगे तो आपका पॉइंटर नॉर्मल जो होता है आपका वो बनता है। अगर आप इसको शिफ्ट के साथ दबा के खींचेंगे तो आपको बड़ी होते जाएगी। आप देख सकते हैं जो आपकी राइट वाली टेक्स्ट है वो राइट की तरफ मूव होते जाएगी और ये बड़ी होते जाएगी। अब इसको अगर आप हम ऊपर से निकल लेफ्ट साइड की पॉइंटर करते हैं और ऊपर खींचते हैं तो ये स्ट्रेच हो जाएगी, रेशियो में नहीं होगी, स्ट्रेच हो जाएगी। अगर चाहे छोटा भी कर सकते हैं, अगर ऊपर चाहते हैं तो बड़ा भी कर सकते हैं। अगर आप नीचे वाले पॉइंटर पर क्लिक करते हैं तो इसको आप मूव कर सकते हैं, टेक्स्ट को आप जहां चाहे मूव कर सकते हैं, या तो सेंटर में क्लिक करके भी कर सकते हैं या नीचे वाले पॉइंट पे भी क्लिक करके आप मूव कर सकते हैं। आप इधर से भी चाह, इधर चाहे तो ऐसे दबा के खींच सकते हैं, छोटी हो जाएगी, चाहे तो बड़ी बड़ी भी कर सकते हैं आप। अगर कॉर्नर से करते हैं तो शिफ्ट दबा करें जिससे रेशियो में होती है, और रोटेट करना है तो आप ऐसे कर सकते हैं, किसी भी एंगल से आप खींच सकते हैं इसको, आप इससे आप मूव कर सकते हैं, बीच में भी क्लिक करके मूव कर सकते हैं।
चलिए मैं आपको ये दोबारा बताता हूँ। हमने क्या किया, एक टाइप टूल कुछ भी टाइप कर लिया, टूल बार में जाकर टाइप टूल के अंदर सबसे नीचे touch type tool है जिसका शॉर्टकट है शिफ्ट टी, उस पर क्लिक करा और किसी भी टेक्स्ट के साथ हम करेक्टर के साथ प्ले कर सकते हैं। अब चलिए हम सपोज मैंने यू पे क्लिक करा, अब जैसे देखते यू पे हमने क्लिक करा, आपके चार नोट्स बन गए, एक ऊपर की तरफ ये नोट्स बन गई आपकी रोटेशन की नोट्स। इससे आप क्या है टेक्स्ट को आप रोटेट कर सकते हैं। जैसे आप ले जाएंगे वहाँ पे एरो रोटेशन वाली बन जाएगी। आप कहीं भी आप चाहें तो उसको मूव कर सकते हैं, उल्टा सीधा कुछ भी घुमाना है आप कर सकते हैं। और आप कॉर्नर पे जाएंगे ये इस वाले राइट वाले टॉप नोड पे, तो आप उसको शिफ्ट के साथ दबा के खींचेंगे तो रेशियो में बड़ी छोटी हो सकती है वो। और आप कॉर्नर पे किसी भी कॉर्नर पे जाएंगे तो अगर अंदर की तरफ खींचते हैं तो छोटी होगी, स्ट्रेच होगी, बाहर की तरफ हो स्ट्रेच होगी। उसी तरह अगर आप यहाँ पे जाते हैं तो ये भी स्ट्रेच होगी, नी-, नीचे चाहे नीचे होगी ऊपर होगी। अगर लेफ्ट से करते हैं तो आप इधर ओवरले होगी और राइट, राइट की तरफ जाएंगे आपकी टेक्स्ट आपकी मूव करते जाएगी। ये आप हमेशा ध्यान रखेंगे, आप जब भी कुछ करेंगे टेक्स्ट हमारी जनरली क्या होती है, राइट की तरफ मूव होती है, क्योंकि अभी हमने अलाइनमेंट ले रखी है, हमने लेफ्ट ले रखी है, इसलिए। अब चलिए हमने क्या किया, एक, एक कैरेक्टर के साथ हमने कर लिया। अब हम करते क्या, हम हमने जो भी टाइप करा हम हर कैरेक्टर के साथ touch type tool का यूज कर सकते हैं। हम दोबारा चलिए touch type tool लेते हैं। अब हमने क्या किया, यू को बड़ा कर दिया, अब हम सी पे लेते हैं। सी पे बड़ा करने के बाद हम क्या कर रहे हैं, सब इसको स्ट्रेच कर दिया, एच को बड़ा करा, इसको हमने क्या किया ऊपर रोटेशन पे क्लिक करा, इसको मूव कर दिया, टी पे लिया, अब इसको क्या करते हैं हम ऊपर से कर दे रहे हैं, वाई को लिया, हम इसको इस तरह से खींच दे रहे हैं। आप चाहे तो किसी भी इंडिविजुअल टेक्स्ट के साथ आप touch type tool के साथ आप प्ले कर सकते हैं, स्ट्रेच कर सकते हैं, कॉर्नर से टेक्स्ट को बड़ी कर सकते हैं, रोटेट कर सकते हैं, आप कुछ भी टेक्स्ट के साथ कर सकते हैं। आपको जिस भी कैरेक्टर के साथ करना, बस उस पर आपको करना है touch type tool लेना है, उस टेक्स्ट पे आपको इंडिविजुअल टेक्स्ट पे क्लिक करना है और रोटेट करना है तो आपको ऊपर ऊपर जो आप देख रहे हैं ये रोटेशन टूल है, उसके साथ आप रोटेट कर सकते हैं। और बड़ा करना है तो आप कॉर्नर से आपको रेशियो में शिफ्ट दबा के इस कॉर्नर से बड़ी कर सकते हैं। और आपको स्ट्रेच करना है तो इधर वाले से लेफ्ट कर सकते हैं, राइट में स्ट्रेच कर सकते हैं, टॉप पे जाए तो टॉप में कर सकते हैं, बॉटम में कर सकते हैं। और मूव करना है आपको टेक्स्ट को तो बस टेक्स्ट के कहीं भी क्लिक करके आप उसको मूव कर सकते हैं। आप देख सकते हैं आप इसको मूव कर सकते हैं। तो ये था आपका touch tool, touch type tool, जिसको आप किसी भी टेक्स्ट के साथ इंडिविजुअल कैरेक्टर के ऊपर क्लिक करके आप आराम से उसके साथ आप प्ले कर सकते हैं, स्ट्रेच कर सकते हैं, रेशियो में छोटी बड़ी कर सकते हैं। और उसका आप क्या रोटेट रोटेशन ये आराम से हो सकता है, छोटी बड़ी हो सकती है। मतलब आप किसी भी इंडिविजुअल कैरेक्टर के साथ आप touch type tool के साथ प्ले कर सकते हैं, जो आपको डिजाइन को अच्छी, अच्छी बनाने में काफ़ी हेल्पफुल होगी। आपको आपको टेक्स्ट को क्या है, आपको ब्रेक करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
तो भाइयों, ये जो illustrator की छोटी सी टिप्स है जो आपको डिज़ाइन को अच्छी बनाने में आपकी बहुत हेल्पफुल होगी। जो मुझे अच्छा लगा मैंने आपके साथ शेयर किया। अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ आप भी इसे दूसरों को शेयर करें और अच्छा लगा तो मुझे कमेंट दें और अगर आपको सही लग रहा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।